हेलो स्टूरेंट्स आज आपां ग्यान रिश्मा पंजाबी व्याकरन दा नेक्स्ट टॉपिक करांगे मुहावरी जो तुसी पहलावी कार चुक्के हो ते काप पी तेली चुक्के हो ते आज आपाउना दा मतलव समाज देयां पाठ उन्नी मुहावरी तो अडिवयाकरन देवी चैप्टर उन्नी मुहावरी है बिटा अपां समझांगे मुहावरी हों देकी है ठीक है आपां आम लेंग्विर्ज देवीच जो दो गालवाद कर देयां ता ओधे विच उसनों प्रवावशा लिपन आपां कोई तुक वर् जिसनों महावरा क्या जानता है बिटा ओधे नाड़ा अपना जिड़ा बहुत वड़ी गालों हों दिये ता बहुत छोटे शब्दां देवीचे क्या जान दिये ठीक है जे में होने थे कि ए दो मित्तर गल्ना का रहे ने ता रम्मन केह रहे है वी जड़े सांत ने ओहो सार ने एक आख नाड़ विखन दा मतलब है वी सारे लोका नू बराबर समाझ देया ना उनना लिए कोई उच्चा नहीं कोई नीवा नहीं कोई गरीव नहीं कोई अमीर नहीं ठीक है एसे तरह ए दोना दिया गल्ना तो आपा समाझ गया कि जिड़े अपा कोई गल कर दिया किस सब नू बराबर समझना ठीक है एस करके पा मोहावरी दा की कह सक देया बी शब्दा दा अजेहा समोच जिस दे शाब्दिक अर्थां दा दीधा उस्ते होर अर्थ परगट हुंदे होन जो शब्द लिख्या है ओ नहीं पर कोई होर अर्थो दा परगट हुंदा होवे ता ओ बहुत Annaro'm झाल जाब्द ए sprपाशाु बहुत लिखन दीधी जैने कि अपा छोटे वाक दिविच बहुत वड़ा अर्थ समझा सक देया के जिड़ेग महावरे नू उसरूपिच हिपर्त जन्द है जोड़ों एंड़े खंढ़िया ता महावरीदा बां देविक श。 रही प्रयोग हुंदा है ठीक है कि नहीं मोहावरे नी बाका विच वर्तों करन समय लंबे वाक का दी था छोटे बाका नूं बनाओने चाहिए ठीक है ए निया कि बाक सी बहुत ज्यादा लेंती बनाओ शौट दे विच बनाओ ते ओधा शब्दिक जेड़ा अर्थ है बहुत चंगी तरा समाज आजे तो अनूं ठीक है मोहावरे समाज आगया बेटा मोहावरे नाल जड़ी अपनी आम लेंगोईज है जा आम पाश है ओहो बहुत ज्यादा प्रवावशाली बनचन दिये महावरे जड़ा जड़ा बाक बनाओने या उस अर्थ नी उस दे विच दिसन अवहावरे जड़ा हों दा ओह ओहो ही अपाँ वरत जया जिमें इक आक चनाल विखना एस अर्थ की ये सबनू बराबर दिखना जिदोब आप आम पहावरे बना बनाँ आम आगये साड़े पेंडवाले सांत सबनू इक आक चनाल वेख देआ न ता ओही महावर हो दे विच वर्तों विच्चा उगा एसे तरह महावराजी में उल्लू बनोना किसे नू मूर्ख बनोना ठीके तरह एह उल्लू बनोना मतलब कि ये मूर्ख बनोना ठीके तरह एरे विचे आपकोई भी महावराब ना सकने या मोहन ने अपने मावापनों उल्लू बनाया जो के गलत है ठी इसतरा नंबर दोती है, उंगल करनी, दोश लाणा किसे थे, बीना किसे दी सचाई जाने सानों किसे थे, उंगल नहीं करनी चाहिए दी, उननी इकी दा फरक, उननी इकी, जानी वी इकी, बहुत थोड़ा फरक होंदा दे विच्छ, बेटा एदे विच्छ ही एदा प्या हुंदा है, बहुत थोड़ा फर्क होना, ठीके, शाम अते राम दे काद विच उन्ने इक कीरा फर्क है, तो हावरा तुसी कोई भी बना सकते हो, उच्चा नीमा बोलना, किसे दी इंसर्ट करना, बेज दी करना, बच्चयानू कदे भी अपने तो बढ़्डयानू उच् है कि अग लगना जा कुछ भी असता मतलब है, अग देपा होना जणी कि बहुत ज़्यादा महिंगा होना, अज कल हर चीज बजार विच अग देपा होई पई है, अखा फेर लेनियां, दोस्ती तोड़ लेनी, जणी किसे तो अखा चरा लेनियां, उस बल ना दिखना, ठीक आख लगने सोजाना रात नों पड़े पड़े मेरी अख लग गई अखादा तारा होना बहुत प्यारा होना बच्चा अपनी मा दिया अखादा तारा होन्दा है ठीक है आईच लएए करना आईचलाई मिनके जिनने पैसे आउदेने उनने ही खर्च होने मसा गुजारा करना जा मुश्कल ना गुजारा करना महगाई दे जमाने विच जड़े अजकल लोक मसा ही आईचलाई कर दे अगविच शाल मारना मेंस के खत्रा मुल लेना रमेश ने थानेदार नाल बैस करके अगविच शालमारन वाली गल कीती है ठीक है बेटा एसे तरह मुहावरा है एक मोठ होना जणी के इकठे रहना साधीज मात दे बच्चे हमेशा एक मोठ होके रहन आप एवी बना सकते हैं अपने कुलों महावरा ब्लाण दी कोशिश करेया करों एक आखनाल विखना ओही आगया ना सार्यानू ब्राबर समझना एते कुछ भी कह सकते हैं महराजा रंजीत सिंग जी जड़े सिगे ओहो सबन इक आखनाल वेखते सांट जडिके इक ब्राबर समाजदे सांट इट कुतलेदा बयर मीलना JAC राम दा व्या हो गया ता님 लेस आखंणी हू इदल चांद होना बहुत देरवाद मिलना इक दियां चार स्नौना जणी अग्गे तो बद की जब पाई किसनों इक गल कहने है तो उस तो बद के बोलना ने के मन्जीत दा एद्धा दसवा है कि हो इक दियां चार स्नौन दी है इस तरह एह सारे मुहावरें दे आर्थ समझ के ही बेटा पासारा कुछ बना सकते हैं ते उनना दे आर्थ दासके अपन वाक बना सकते हैं